नमस्टार दोस्तो मैं हो निल चौदरी आपके अपने यूटूब चैनल पर हार दिखष्वागत आए दोस्तो सपने देखने का हर इनशान को हग है और आप सबीको सपने देखने चाहिए कई लोगों के शपने पूरे होते भी हैं कई यों के नहीं होते दोस्तों मैं MBBS 4th year studentों बढ़ाई के साथ साथ Out of India में studentों के admission कराने में उनका शहयो करता हूँ मेरे पास तमाम उन student आते हैं मैं एक अनभब के आधार पर आपको कुछ share करना चाहूँगा किसी student के need में नमबर आते हैं 3, 4, 5 drop हो जाते हैं किसी के 1, 2 drop होते हैं डेट सो, दो सो, धाई सो, तीन सो, साड़े तीन सो नमबर होते हैं और जब ये एड़िसन कराने के लिए आते हैं इनकी क्वारिज देखिया शर्व क्या हमारा U.S.M.L.E. का एक्जाम के लिए हो जाएगा हमारा UK में वो हो जाएगा हमारा जर्मानी का जो कॉमनेंच एक्जाम है वो क्लियर हो जाएगा ये हो जाएगा वो हो जाएगा हलाकि ये बातें अच्छी है करनी चाहिए मैं इनके खिलाप नहीं हूँ लेकिन मैं उनको बताना चाहूंगा दोस्त आज तक मेरे से लगबग 10 से 12 हजार स्टूडेंट जुड़ा हुआ है मैंने सिर्फ ये भी सुना है कि यूए असेमली का कोई एक्जाम होता है एक भी स्टूडेंट से मैं अपनी लाप में नहीं मिला जिसने वो एक्जाम क्रेक किया है बहुत टफ है इसलिए आप सपने भोई देखो जो आप पूरा कर सकते हो क्योंकि मैं ये नहीं कह रहा कि आप नहीं कर सकते हैं लेकिर बहुत ज़्यादा टफ है पहला टार्गेट आपका होना चाहिए कि आप माज जाईएगा MBBS कीजिएगा और MBBS कंप्लीट करके जो इंडिया में FMG का एकजाम उसको निकालो PG करो इंडिया में अथ्य से सैटल हो जाओ ये पर्रयाप्त है वो अलगी स्टुडेंट होते जो USMLE का एकजाम किलियर करते हैं क्योंकि आपके कुश्चन जिस हिसाब से मैं देखता हूँ अरे यार वा क्या confidence है फिर मैं पूछता हूँ भाई नीट की कितने साल तैयरी की सर तीन साल तैयरी तीन साल में धाई सो नमबर लेका है वो बंदा लेकिन उसके सबने बहुत हाई फाई है फिर मैं उससे बोलता हूँ भाई अगर तू यूएसेमली एकजाम निकाल सकता है वो बोलता है जी सर मैं मेहनत करूंगा निकाल लूँगा क्योंकि वो जोस होता है पैरेंट के सामने उसको ऐसा श्रोब करना होता है पैरेंट उसको भाई थोड़ी ना बेजिंगे तो मैं कहता हूँ अगर तू यूएसेमली का एकजाम निकालने की काबलियत रखता तो एक ड्रॉप ले और एम से धहली का एकजाम निकाल एम से धहली से सायथ सारे एकजाम नीचे है एम से धहली का एक अपना अलगी ब्रांड है तो वो कहता सर ये नहीं हो सकता भाई ये नहीं हो सकता तो वो कैसे होगा ये तो तु वो चीज पढ़ रहा है नो जो 11 12 पढ़के आया है उन्हें दो ड्रॉप लिये तुझे सारी बेसिक चीजे पता है महाचे ना एक्زाम के पैटर्न के वारे मैं पता कैसे एक्जाम होगा कितनी कंडियों होता कुछ नहीं पता लेकिन भाई आएगा निकालेगा यूस्टक का एक्जाम करता है जो यूएसम में लिए कि तैयारी करने वाल स्टुडेंट को नहीं करने चाहिए वो एक मेने का ही जोस रहता है जब तक होता है और स्टुडेंट बिदेज जाते हैं उससे पहले उनके डाउट देखो सर कौन सी बुक लेके जाएं सर कितने गंटे क्लास चलेगी सर लैब रेड़ी है सर ये है लेब कहा है ऑस्पिटल कहा है ये बोर लेकिन दोस्त महां जाने के बाद सारी चीजे बुल जाता है सोता है कुछ नहीं करता अगर मैं ये कहना चाहूंगा अगर महां जाने बाला स्टूडेंट नीट में जितनी स्टेडिकी उसका 50 परसेंट या 40 परसेंट कर दे तो वो एफमजी एक्जाम टॉप कर सकता सलेक्शन तो बहुत छोटी बात है इसलिए मेरा स्टूडेंट और पैरेंट्सों से ये निवेदन है कि आप अपनी जितनी लिमिट है उतना ही वर बात ना करें हाला कि इंक्वारी करना गलत नहीं है लेकिन आप उसके काबिल नहीं है कि आप जो बाते कर रहें उन पर खरें नहीं उतर पारें मेरे कापी स्टूडेंट पढ़ रहे हैं और ये चुम्ही बीडियो बना रहों अनभव के आथार पर बना रहा हूं ऐसे नहीं एक अच्छे काविल डॉक्टर बन जाओ कर देखो डॉक्टर डिगरी से निवनता देरे देरे चारपार साल का अनवब होगा दोस्तों कई बार मैंने ऐसे देखा है कि जब नए नए डॉक्टर पोस्टेड होता है उससे जादा अनवब उसी होस्पिटल पर 15 से 20 साल से जो ए डॉक्टर को सिखाता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि डॉक्टर नहीं सीखेगा देखो नॉलेज कहीं से भी आए तो इसलिए आप मेरा वीडियो बनाने का तात्वर्य समझ चुके होगे आज के लिए इतना ही मिलता हूं नेक्ट वीडियो नेक्ट अपडेट के साथ जह